दोस्तो रेड्मी के जनरल मेनेजर ने रिसेंटली ये कनफर्म किया है कि रेड्मी के के 20 सक्सेसर रेड्मी के 30 5G के टेकनलोजी के साथ जल्द ही लाँच किया जाएगा इस पे अभी वर्क चल रहा है जिसमें कि आपको 64 Megapixel के साथ Quad Rear Camera साथ में एक Super AMOLED का Display एक Fast Charging का Support इसके साथ ही 48 Megapixel का Dual Pop-Up Selfie Camera देखने को मिलने वाला है तो क्या है इसी स्मार्टफोन की कुछ leaks, specifications, official pricing और ये कब तक launch होगा हम इस वीडियो में जानने वाले हैं तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को ही स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बात करें डिजाइन की तो एक Glossy Gradient Metal Back Finish के सपोर्ट के साथ ये आएगा जिसमें की Gorilla Glass 6 का भी protection प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जाएगा साथ में अगर फ्रंट की बात करें तो एक full view display pop-up selfie camera के साथ आएगा और in display fingerprint sensor भी इसमें प्रोवाइड किया जाएगा बात करें गर प्रोशेसर की तो जैसा कि Redmi K20 Pro में आपको flagship chipset 855 प्रोवाइड किया गया था उसी तरह Redmi का K30 Pro में आपको snapdragon का upcoming chipset 865 जो की flagship chipset है वो प्रोवाइड किया जाएगा बात करें cameras की तो back में आपको quad rear camera का support देखने को मिलने वाला है जो की 64MP के primary resolution के साथ आएगा जिसमें की Sony का IMX sensor प्रोवाइड किया जाएगा इसके साथ 48MP का एक ultra wide angle lens 13MP का एक micro lens और इसके साथ 8MP का एक depth sensing प्रोवाइड किया जाएगा यह अभी officially confirm नहीं है बट leaks and rumors के according यही specification बहार निकल के आई है साथ में बात करें अगर selfie camera की तो 48MP का dual pop of selfie camera इसमें provide किया जाएगा जैसा कि Vivo अपने upcoming Vivo V17 Pro में करने जा रही है बात करें battery की तो 5000mAh की battery आपको 18W के fast charger के साथ देखने को मिलेगी इसके साथ ही दोस्तों इसमें type C port साथ में NFC और अगर operating system की बात करें तो EMUI 11 जो की base होगा Android 10 के उपर जो अभी recently launch किया गया है Google के तरफ से बात करें storage and RAM variant की तो 2 storage RAM variant के साथ आएगा ये smartphone 664GB and 6128GB इसके साथ 3 main color variant देखने को मिलेंगे midnight black, glossy blue और gradient red बात करें launch date की तो Redmi की तरफ से इसके कोई confirmation नहीं आए कि ये smartphone कब तक आपको देखने को मिलेगा बट कुछी leaks and rumors के according मैंने ये smartphone का specification सबको बताया है इसके साथ अगर pricing के बात करें तो ये भी confirm नहीं है बट Redmi K20 Pro का higher variant 27,000 के लगभग आपको देखने को मिला था तो ये इस smartphone भी आपको 28,000 के range तक देखने को मिल सकता है तो यही था दोस्तो Redmi K30 Pro का कुछ specifications, leaks, rumors और भी सारे बहुत कुछ specifications तो मिलते हैं दोस्तो आपसे next video में तब तक के लिए keep smile have a great day